और बलिया में क्या करते हो आशा मैम? कब से स्टॉक मार्केट से जुड़े हो? कितना टाइम हो गया आपको इक्विटीज में?
हमें तो इस स्टॉक मार्केट में चार साल हो गए अभी। चार साल से जुड़ी हुई हूँ और फुल टाइम करती हूँ।
फुल टाइम करते हो? मतलब स्क्रीन के सामने बैठते हो, ट्रेड भी लेते हो, इन्वेस्टमेंट भी करते हो, या सिर्फ ट्रेडिंग फुल फुल टाइम चलती है?
मैं सेवन ओ क्लॉक आप लोगों को ही ज्वाइन करती हूँ, सिक्स फिफ्टी सेवन पे ही, और उसी टाइम।
मैं टोकने ही वाला था। Thank you so much correct करने के लिए अपने आप को <laughs> और thank you सुबह सुबह जुड़ने के लिए।
नहीं, उस टाइम से पूरे थ्री थर्टी तक और रात साढ़े आठ बजे तक मैं ये सारे, और आप लोगों ने बहुत सिखाया।
आ,
Thanks a lot to you and your team.
अरे thank you for those kind words Asha ma'am. अच्छा लगता है जब लोग सात बजे उठ के भी देखना पसंद कर लें तो। आ, अच्छा आशा मैम, ये जो आप फुल फ्लैश ट्रेडिंग करते हो, खुद ही चार्ट्स की रीडिंग करते हो, ऐसा है क्या? खुद ही स्टडी करते हो चार्ट्स को?
पहले तो मतलब मेरा बेटा ने सिखाया मुझे, लेकिन सिक्स मंथ बाद मैं खुद अपना दिन भर देख के ऐसे चार्ट रीडिंग, फंडामेंटल और सारी चीजें देख देख के मैं दिन भर मतलब यही करती रहती हूँ अपना, और जो भी स्टॉक समझ में आया तो डीप डाउन ज्यादा दिखता है उसे पिक करती हूँ।
हम्म हम्म मतलब मजा आ रहा है आपको, बेटे ने सिखाया और अब आशा मैम को खूब मजा आने लगा है। चार्ट्स, फंडामेंटल सब अपने आप पढ़ना। आशा मैम, पहला स्टॉक जो बहेती साहब के लिए है।
मैंने बीडीएल लिया था थर्टीन ट्वेंटी सेवन पे, और लिया उसके बाद से डाउन ही होता जा रहा है, सो मुझे समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूँ इसको।
हम्म आपने जब लिया था तो चार्ट स्टडी कर रहे थे?
चार्ट स्टडी करे थे, लेकिन वो जो न्यूज आ रही थी डिफेंस डील की, सो मैंने ले लिया नहीं तो वैसे मतलब कुछ हो
वैसे स्ट्रिक्टली चार्ट्स पे रहती थी, आप न्यूज और नॉइस पे चले गए और गड़बड़ हो गया, ऐसा?
या या।
ठीक है, होता है कभी कभी। अब वो डील क्या आ रही थी मुझे नहीं पता, लेकिन भारत डायनामिक्स फंस गए बहेती साहब। सोचा था और तेजी आ जाएगी खबरों के बीच में, मोमेंटम को प्ले कर लेंगे। डेढ़ सौ रुपये लेकिन खरीद भाव से नीचे चल रहा है बीडीएल। क्या और लिया सिर्फ मोमेंटम प्ले करने के लिए था जो आया ही नहीं, क्या करूं?
जी आशीष जी, इनफैक्ट हमने देखा कि पोस्ट ऑलमोस्ट दो से तीन महीने से पूरे के पूरे डिफेंस स्टॉक में अच्छी खासी सेलिंग बनी हुई है और बीडीएल में भी उसी हिसाब का सेलिंग देखने मिल रहा है। ये सारे स्टॉक्स वन वे रैली दिखाए थे 2023 में और uh, जैसे हम बोलते हैं कि faster the rise harder the fall भी होता है, तो इन स्टॉक्स के साथ भी वही हो रहा है। आई थिंक 200 डेमा जो है एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट एरिया बनेगा अब स्टॉक के लिए, जो कि ऑलमोस्ट 1120 का जो जोन है वहां पर है और हमें लग रहा है शायद ये वहां तक आकर एक बार थम जाए जो गिरावट है, बट एक अच्छा सपोर्ट जोन बन गया है, तो होल्ड करने की सलाह रहेगी इन लेवल्स पे, एग्जिट करने की सलाह नहीं है बीडीएल में। हमें लगता है एक स्टॉप लॉस इन्हें मेंटेन करना चाहिए वन वन फोर जीरो का, ग्यारह सौ चालीस का, और होल्ड करें। यहाँ से एंटिसिपेट कर रहे हैं हम कि एक पुल बैक देखने मिल सकता है और शायद बारह सौ, साढ़े बारह सौ, साढ़े बारह सौ तक का मूव इस पुल बैक में देखने मिल सकता है। एक बार साढ़े बारह सौ जब आए तो वापस इस चार्ट को एनालाइज करवा दें।
1140 का स्टॉप लॉस, साढ़े बारह सौ के लक्ष्य उधर पे आके एक बार आप तो खुद ही चार्ट पढ़ते हो, एक बार एनालाइज कर लेना। अच्छा, जब ट्रेड लेते हो तो आप स्टॉप लॉस लगाते हो?
लॉन्ग टर्म में उम, पे रहता है ज़्यादा तो स्टॉप लॉस मैं नहीं लगाती हूँ और मेरे सारे पोर्टफोलियो के काफ़ी नीचे की बाइंग है, सो ज़रूरत तो अभी नहीं आई। और।
नहीं, मैं तो जब ट्रेड लेते हो तो जैसे इसे मोमेंटम bharatdynamics में खेलना, खेलने का मन था, नॉइज थी, तो स्टॉप लॉस ठीक है। आ, जयपुर से नेहा जी स्क्रीन पे। नेहा मैम गुड आफ्टरनून। ए, आप साक्षात नजर नहीं आ रहे, फोन पे हो क्या?
जी जी sir, I am available on phone.
कोई नहीं नेहा मैम, सवाल पूछो आप। पहला कौन सा?
Sir, मैंने VIP लिया है at the rate of two two fifty shares at the rate of six hundred seven point five. VIP industry का
VIP लिया है 250 shares at the rate of seven,
six hundred seven point
छह सौ सात रुपए, छह सौ आठ रुपए पे VIP खरीदा हुआ है। और नेहा मैम ये लंबी अवधि के लिए लिया था, ट्रेडिंग वेडिंग का मन था, क्यों लिया था?
बस यही था कि पहले एक बार इसमें किया था तो कुछ पैसे अर्निंग्स हो गए थे, तो I thought कि <laughs> यस राइट राइट तो।
इस बार नहीं हो रहा है। हाँ। भाई साहब एक बार कमाया था, दूसरी बार जो कमाया धराया था सब गंवाना पड़ रहा है, सौ रुपये नीचे आ गया है, क्या करें VIP में अब? इस बार कमा के क्यों नहीं दे रहा?
जी आशीष जी, काफ़ी प्रेशर स्टॉक में है और कंटिन्यूअसली टू हंड्रेड डेमा के ऊपर भी सस्टेन नहीं कर पा रहा है।
हाँ।
तीन चार अटेम्प्ट किया पिछले छः आठ महीने में इसने टू हंड्रेड डेमा को ब्रीच करने का, और हर बार ही अटेम्प्ट फेल होता हुआ देखने मिल रहा है। अभी जो इसका टू हंड्रेड डेमा प्लेस्ड है वो पाँच सौ बीस का जोन है, वहां पर टू हंड्रेड डेमा प्लेस्ड है और हमें लगता है कि इसमें जो ब्रेकआउट आएगा अगर फाइव टू हंड्रेड डेमा के ऊपर रहता है, फाइव हंड्रेड ट्वेंटी के ऊपर सस्टेन करेगा तो ही फिर इसमें वापस ब्रेकआउट देखने मिल सकता है और फ्रेश बाइंग देखने मिल सकती है। तो इन लेवल्स पे तो अभी सप्लाई है, बट एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन चुका है स्टॉक में जो कि नीचे के लेवल पे, और फोर हंड्रेड एंड सिक्सटी का जो जोन है वहां पे एक सपोर्ट बन चुका है। तो हमें लग रहा है कि अब यहाँ से एक पुल बैक देखने मिल सकता है और फाइव ट्वेंटी अगर ब्रीच करता है तो उसमें शायद फाइव हंड्रेड एंड एटी तक का भी लेवल देखने मिल सकता है। तो होल्ड करने की सलाह रहेगी इस पोजीशन को इन्हें, और जो स्टॉप लॉस इन्हें स्ट्रिक्टली मेंटेन करना चाहिए फोर हंड्रेड एंड एटी का इस पे।
480 के स्टॉप लॉस लगाइएगा नेहा मैम अब इस पोजीशन पे। मैं आता हूं बाकी क्वेरीज के लिए, पहले अब चला जाए पटना और मीनाक्षी सिंह मैम के पास। मीनाक्षी मैम, कब से आप स्टॉक मार्केट में जुड़े हो मैम?
मैं करीब अठारह साल करीब हो गए।
ऑलमोस्ट दो दशक। कैसा रहा ये सफर?
बहुत अच्छा।
आपकी स्माइल बता रही है बहुत पैसा आया क्या पटना? तो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करते हो या अब आप ट्रेडिंग वेडिंग सब करते हो?
दोनों करते हैं, कुछ कुछ स्टॉक्स को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करते हैं।
हाँ, और ये स्टॉक चुनता कौन है? आप खुद अपनी स्टडी करने लगे हो?
हाँ, खुद ही हम खुद से ही करते हैं, कुछ हस्बैंड बताते हैं, कुछ आप।
हस्बैंड भी करते हैं?
हाँ, हस्बैंड करते नहीं है, वो तो जॉब में थे तो करते तो नहीं थे, लेकिन बताते थे, और कुछ आपके चैनल से फिर चूज करते हैं।
हाँ, ओके। मीनाक्षी मैम, ये फर्स्ट सोर्स लिया हुआ है कि खरीदने का मन बना रहे हो आप लोग, क्या है ये?
नहीं नहीं, क्वेरी भी पूछी थी मैंने इसी प्रोग्राम में। फर्स्ट सोर्स लिया हुआ है मैंने, उस समय से अभी तक होल्ड किया हुआ है इसे। मेरा वन एट डॉट फिफ्टी का एवरेज है और अभी तक मैंने रखा है।
अच्छा किया। जो पहले आए थे तब कितने भाव पे था?
उस वक्त वन फिफ्टी के आसपास था जब आपसे
तो बढ़िया, वो एक्सपर्ट ने होल्ड करने को कहा था क्या?
जब आपसे होल्ड नहीं, मैं जल्दी शेयर, मुझे लगता है कि एक साल में तो आ, आ ही जाएगा वो रेंज कि मुझे प्रॉफिट दे दे।
आ, यही यही रिटेल की पावर हो गई भाई साहब आजकल। खरीदी लो, कभी ना कभी तो ऊपर चला ही जाएगा। अभी फर्स्ट सोर्स वाकई वाकई आपकी बाइंग लेवल बहुत अच्छा है, 168 का चला अच्छा, अभी कंसोलिडेट हो रहा है, अब वो चल नहीं रहा है ना।
लेकिन अब अभी कुछ दिनों से 300 पर अटका हुआ है।
हाँ, अटक गया मामला।
हाँ, मुझे भी लगा
तो भाई साहब से पूछूं क्या मुनाफा बांध लें या होल्ड करें, ऐसा पूछूं?
हाँ, वही मुझे मुझे यही पूछना है कि ये 350 से ऊपर जाएगा या मुझे मुनाफा ले लेना है।
ये 350 कहाँ से आया? अपने मन से सोचा था 350 पे निकलूंगी।
मैंने मुझे लगा कि इतने दिनों के बाद ये चला है तो शायद 350 के आसपास मुझे मिल जाए कुछ और प्रॉफिट।
आ, सही है भाई। फर्स्ट सोर्स भाई, भाई साहब क्या करना चाहिए? मुनाफा बहुत अच्छा बन रहा है, लेकिन अगर और दमखम है तो रुक जाती हूँ, बताओ आप।
जी आशीष जी, इस पूरे ग्रुप में आरपी संजीव गोयनका ग्रुप में अच्छी खासी बाइंग इंटरेस्ट देखने मिली है और फर्स्ट सोर्स भी उसी ग्रुप की कंपनी है और यहाँ पे भी अच्छा बाइंग इंटरेस्ट उन्हें देखने मिला।
हाँ।
ऑलमोस्ट एक साल में स्टॉक में डबल का प्राइस का मूव देखने मिला और मोमेंटम काफ़ी स्ट्रॉन्ग अच्छा बना हुआ है। होल्ड करने की सलाह रहेगी हमारी इसमें। जो एक स्टॉप लॉस इन्हें मेंटेन करना चाहिए वो 290 का एक एसएल मेंटेन करे और उस पोजीशन को होल्ड करे। जो इनके टारगेट्स है 350 के, वो भी रिसेंट जो हाई जोन है वहीं तक बना हुआ है, तो हमें लगता है वो इन्हें जल्दी देखने मिल सकता है।
ये बात सही है। आरपी संजीव गोयनका ग्रुप सीएससी से शुरुआत हुई थी, उसके बाद हर स्टॉक चला, एक्सपेंसर्स को छोड़ के हर स्टॉक बड़ा गजब चढ़ा। मैम ने बाइंग भी अच्छी कर रखी है, 290 के स्टॉप लॉस के साथ होल्ड करो आप मीनाक्षी मैम। आशा मैम अगला सवाल,
जोमेटो है मेरा 260 की बाइंग है। मैं सोच रही हूँ एक मंथ के लिए एक वन और टू मंथ में क्या इसका आउटलुक होगा और क्या करना चाहिए मुझे, होल्ड करना चाहिए या सेल कर दूं?
आपने सिर्फ ट्रेडिंग के लिए लिया था?
या
हाँ। कितना टाइम हो गया लिए हुए?
बीस पच्चीस दिन हुए होंगे। ये 260 पे आया तभी ली थी मैं अब
बुरा नहीं है, 20-25 दिन में पंद्रह रुपये का गेन हो रहा है।
रिसेंटली।
हाँ नहीं बुरा नहीं है ट्रेड। हाँ भाई साहब, और मोमेंटम है क्या स्टॉक में? ये जाएगा क्या ऊपर, रख लूं क्या?
जी आशीष जी देखिए, चार्टिकली अगर मैं बात करूं तो बहुत अच्छा मोमेंटम बना हुआ है स्टॉक में, बाइंग इंटरेस्ट देखने मिल रहा है।
हाँ।
लेकिन अगर मैं थोड़ा सा भी फंडामेंटली देखूं तो आशीष जी ढाई लाख करोड़ की मार्केट कैप का समहाउ थोड़ी स्ट्रेस्ड आउट लगती है और हमें लगता है कि एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस इन्हें जरूर रखना चाहिए। 260 का जो इनका परचेज प्राइस है वहां पे एक स्टॉप लॉस जरूर रखे और अगर उसके नीचे जाता है तो उसमें से एग्जिट करे, क्योंकि हमने वन वे रैली देखा है स्टॉक में और इस लेवल पे थोड़ा सा ये स्ट्रेस्ड आउट लग रहा है। वैसे ऊपर के अगर टेक्निकल टारगेट्स की मैं बात करूं तो यहाँ से 285 तक का मूव देखने मिल सकता है, लेकिन रिस्क रिवॉर्ड से पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा फेवरेबल नहीं है इन लेवल्स पर होल्ड करना। तो या तो प्रॉफिट बुक कर ले और अगर बने रहने की इनकी इच्छा है तो 260 का स्टॉप लॉस जरूर मेंटेन करें इस पे।
जिस भाव पे खरीदा था उस भाव पे अपना स्टॉप लॉस प्लेस कर ले। क्विकली नेहा मैम अगला सवाल।
Ji sir, I have timex 500 shares at the rate of 170.5.
timex बहुत दिनों बाद नाम सुना भाई इसका, तो कहाँ चल रहा है डायरेक्टर साहब दिखाइए। पच्चीस रुपए का नुकसान हो रहा है। बहेती साहब क्या करना है?
आशीष जी इसमें थोड़ा सा हमारी सलाह रहेगी कि एक बार लॉस बुक कर ले, क्योंकि स्टॉक 200 डेमा के नीचे वापस स्लिप होता हुआ देखने मिला है और जहां हमने देखा कि फैशन ज्वेलरीज और इस, इस पूरे सेक्टर में फिर भी अच्छा बाइंग इंटरेस्ट देखने मिला है, timex में वैसा कोई मोमेंटम नहीं बन रहा है, तो यहाँ से एक बार एग्जिट कर ले। अगर इन्हें बने रहना है तो 143 का एक स्टॉप लॉस जरूर मेंटेन करें इस पर। वैसे हमारी सलाह ये है कि इन लेवल्स पे एग्जिट करनी।
नहीं तो एक्सपर्ट की मानिए, एग्जिट करिए मैम, बने रहने का कोई मतलब है नहीं इसका मतलब। आ, इससे लॉस में ही निकलना पड़ेगा। चलिए इस नोट पर Neha ji, Asha ji, Meenakshi ma'am, thank you so much जुड़ने के लिए। बहेती साहब आप बने रहो, ब्रेक के उस पर आपसे आज का एसबीएस स्टॉक पिक लूंगा। सब।